प्रियबंधो जै भीम जै भारत नमा बुद्धाय आज मैं आपके सामने बाबासाय टॉक्टर भीमराव अंविटकर जी के महान बहुत गरंथ बुद्ध एंडिस्थम का हिंदी अनुवाद भगवान बुद्ध और उनका धम का बत्तिस्वा भाग प्रस्तुत करने जा रहा ह अब हम अब एक जिए अनुगाम बुक्सेंटर से या मुझसे खरी सकते हैं या फिर या पुस्तप मुफ्त में बहुत वियत्वी ही की जाती है अभी हम इसे पिछले वाले खंड के अंदर भाग में हम खंड चार भागे बढ़ रहे थे जिसमें हमने समापत किया कि धम और नैतिक्ता अब हम आगे पढ़ते हैं केवल नैतिक्ता ही परियापत नहीं है ये पवित्र और विश्वयापी होनी चाहिए कोई भी चीज कब पवित्र बनती है कोई चीज क्यों पवित्र बनती है प्रतेक मानव समाज में चाहे वह आदिम अवस्था में है अथवा वह उन्नत अवस्था में है कुछ चीजे या विश्वास ऐसे होते हैं जो पवित्र माने जाते हैं और शेश अन्य अपवित्र माने जाते हैं जब कुछ चीज या विश्वास अपवित्रता की अवस्था में प्रवेश कर गया तो इसका अर्थ है कि इसके विरुद आचर नहीं किया जा सकता वास्ता में उसे स्पर्ष ही नहीं किया जा सकता ऐसा करना सरवथा निशिद हो जाता है इसके विपरित जो चीज या बात अपवित्र है अर्था पवित्रता के शेत्र से भाहर है उसके विरुथ आचन किया जा सकता है इसका अर्थ है कि आदमी बिना किसी भय अथवा संशे के उसके विपरित जैसा चाहे कर सकता है पवित्रता पून्य है तथा पावन है इसका उलंगन करना धम विरुत है किसी भी चीज को पवित्र क्यों बनाया जाता है अपने प्रशन को विश्य के भीतर रखने के लिए उच्छा जा सकता है कि नैतिक्ता को पवित्र क्यों बनाया गया नैतिक्ता को पवित्र बनाने में तीन काणों ने भूमी का निभाई है देखिए बहुत महत्वपून है हम नैतिक्ता नैतिक्ता करते हैं और नैतिक्ता को पवित्र बना दिया गया है सेकर्ड बना दिया गया है पहला कारण श्रेष्ठ है उसकी सुरक्षा की सामाजिक आवशक्ता का होना इस प्रश्ण की प्रश्ट भूमी का संबंध उस बात से हैं अस्तित्व के लिए संगर्ष और योगितम का जीवित रहने, जीवित पने रहना कहते हैं यह परश्ण विकास वाद के सिधान से उत्पन होता है सामाने ज्यान है कि अस्तित्व हेतु संगर्ष से ही विकास होता है क्योंकि आरंबिक यूग में भोजन सामगरी के साधन सीमी थे संगर्ष दुखत है प्राकरति के पंजे और दात अरक्तरंजित रहे हैं जो संगर्ष दुखत और अरक्तरंजित होता है उसमें केवल योगेतम ही जीवित रह पाता है समाज की आरंबिक अवस्था ऐसी ही रही है प्राचीन काल के दोरान किसी ने यह प्रश्म अवश्य उठाया होगा क्या योगेतम या कहें सबसे अधिक शक्ति संपन ही शेष्टम है निर्बलतम को यह दिस अन्रक्षन देकर बचाय जाए तो क्या वह अंत में समाज के उद्देश की वृध्धी में शेष्ट सी दिना होगा लगता है कि उस समय के समाज में एक स्विकरात्मक उत्तर दिया होगा तब प्रशन पैदा होता है कमजोरों की सुरक्षा का रास्ता कौन सा है योगितम या कहें सबसे अधिक शक्तिशाली पर कुछ नियंत्रन लगाया जाना आवश्रक समझा गया इस तिती में नैतिक्ता का मूल और आवश्रक्ता छिपी है इस नैतिक्ता का पवित्र होना आवश्रक्त था किमकि आरंब में इसे योगितम या करें सरवादिक शक्तिशाली व्यक्ति पर ही लागू किया गया इसके बड़े गंभीर परिनाव हो सकते थे पहला के नहतिकता समाजिक होकर भी कहीं असमाजिक या करें समाजिक हितों की विरोधी तो नहीं हो जाती ऐसा नहीं है कि चारों में कोई नैतिक्ता, कि चोरों में कोई नैतिक्ता ना हो वेपारियों में नैतिक्ता होती है, सहचातियों में नैतिक्ता होती है और डाकूओं के गिरों में भी नैतिक्ता होती है लेकिन यह नातिक्ता प्रतक्ता और अलगाव की भावना लिये होती है इस नातिक्ता में गिरों के हित की रक्षा ही नहीत होती है इसलिए यह नातिक्ता समाज हित विरोधी है इस प्रकार की नातिक्ता की प्रथक्ता और अलगाव अपने में सीमित रहने की भावना ही है जिससे इसी समाज हित विरोधी प्रवरती को क्रियाशील होने का अवसर मिलता है यही बात उस समय भी लागो होती है जब कोई भी एक दल अपने स्वारतों की रक्षा करने के लिए नैतिक्ता को मानता है समाज की इस दल संस्था का पैणा मव्यापक होता है यदि समाज का निर्मान इस प्रकार के समाज विरोधी दल से ही हो तो समाज हमेशा असंगठित होगा और दलगत रहेगा एक असंगठित और दलगत समाज का सबसे बड़ा खत्रा यह है कि यह कई तरह के अलग-अलग मापदन्ड और स्तरों को स्थापित करता है समान मापदन और स्तर के अभभाव में समाज परस पर मिल जुल कर रहने वाला समाज नहीं हो सकता इस प्रकार अलग-अलग मापदन और स्तर के रहे विक्ति के लिए मन का सामंजस से बनाय रखना का सब्ग है अपने विवेक युक्त अत्वा संतुलित दावों का ध्यान किये बिना यदि समाज में किसी एक दल की दूसरे दल पर शेष्टा बनी रहती है तो इसका अवश्यम भावी परिणाम परस पर कला होगा कला को रोकने का एक मातर उपाई यह है कि सभी के लिए नैतिक्ता के समान नियम हो जो सभी के लिए पवित्र हो एक तीसरा कारण भी है जिसमें नैतिक्ता का पवित्र और सर्व मानने होना आवश्यक समझा जाता है यह है व्यक्तिकत प्रगति के लिए अपेक्षित संरक्षन अस्तित्व के लिए संघर्ष अथर दलगत शासन के अधीन व्यक्ति का हित सुरक्षित नहीं रहता दलगत शासन व्यक्ति को चित की समान जस्यता प्राप्त करने से और उपता है या तभी संभव हो सकता है जब समाज में समान आदर्श हो और समान माप्तिन हो व्यक्ति के विचार भटक जाते हैं और इसमें ऐसे चित्की उत्पत्ती होती है जो एकता को विक्रत कर देता है। दूसरे दलगत समू बेदभाग की ओर ले जाता है और इस प्रकार न्याय को नकारा जाता है। दलगत समू से वर्व जड़ी भूत हो जाते हैं। मालिक हमेशा मालिक रहते हैं गुलाम हमेशा गुलाम बने रहते हैं। स्वामी हमेशा स्वामी बने रहते हैं और मजदूर हमेशा मजदूर बने रहते हैं विशेश अदिकार संपन लोग हमेशा विशेश दिखारों से युक्त ही रहते हैं और गुलाम हमेशा गुलाम ही बने रहते हैं इसका अर्थ यह है कि कुछ लोगों के लिए सुतंतरता हो सकती है कि इन्तु सभी के लिए नहीं, इसका अर्थ यह हुआ कि कुछ लोगों के लिए समानता हो सकती है कि इन्तु अधिकांश लोगों के लिए नहीं, इसका क्या इलाज है, इसका केवल एक इलाज है कि भ्रात्रत इन्हें इन्हें इसका नाहें, बस भाईचारे का इसलिए नयदिक्ता का दूसरा नाम है इसलिए भगवान गुद्ध ने उप्तेश दिया कि धम ही नैतिकता है और जिस प्रकार धम पवित्र है उसी प्रकार नैतिकता भी पवित्र है अगर हम खंड चार का दूसरा भाग शिरू करते हैं किसी प्रकार शाप्दिक समानता मूल भूत अर्थ वेद को चिपाये रखती है किसी प्रकार शाप्तिक समान था हो सकते हैं बहुत शब्द समान हो लेकिन उनका जो मूल भूत अर्थ है वह हो सकते हैं कि अलग उसको छपा देता है विभाग एक पुनर जनम प्रारंबिक ये पुनर जनम पर है यह प्रशन प्राया पूछा जाता है कि मरने के बाद क्या होता है बुद्ध के समकारिन आचारियों के दो अलग-अलग तरह के मत थे एक वर्ग शाश्वतवादी या आत्मवादी कहलाता था दूसरा उच्छेदवादी कहलाता था जो शाश्वत वाद था उसका कहना था कि आत्मा का मर्ण नहीं होता इसलिए जीवन शाश्वत है पुनर जनम द्वारा इसका नवीदी करण होता रहता है उच्छेद वादि के मन का उच्छेद वादियों के मत का सार एक शब्द उच्छेद वाद में व्यक्त किया गया था जिसका अर्थ है मृत्यू विनाश ही मृत्यू या कहें विनाश ही प्रतेग वस्तु का अंध है मृत्यू के बाद कुछ भी व्शेश नहीं रहता इन्होंने मृत्यू के लिए बर्यकिट में एक शब्र रखा है विनाश भगवान बुद्ध शाश्वत वादी नहीं थे क्योंकि इसका अर्थ था एक पर्थक नित्य आत्मा में विश्वास करना जिसके वह विरोधी थे तो क्या तथागत उच्छे दवादी थे आत्मा के अस्तित्यू में विश्वास ना करने की कारण सवभाविक तोर पर बुद्ध के उच्छे दवादी होने की अपेक्शन की जा सकती है लेकिन अलग दुपम सुत में भखवान बुद्ध ने शिकायत की है कि उन्हें उच्छे दवादी कहा जाता है जबकि ये धारत में वे उच्छे दवादी नहीं है उन्होंने जो भी कहा वे इस प्रकार है तो देखिए ध्यान से एक बाश को दुबारा सुनेगा उच्छे दवादियों के मत का सार एक शब्द उच्छे दवाद में व्यक्त किया गया ये तपी मैं इस मत को स्थापित करता हूँ और इसी की देशना करता हूँ तो भी कुछ श्रमन ब्रामन गलत धंग से गलती से मुझ पर सच्चाई के विपरित उच्छेदवादी होने का जूटा आरप लगाते हैं कि मैं मानव के विखटन, विनाश और विध्वन्स की शिक्षा देता हूँ यह कहा जाना ऐसा है जो मैं नहीं हूँ और जिसका मैं समर्थन नहीं करता जिसे गलत धंग से गलती से मेरे विरुध उन भली लोगों द्वारा आरपित किया जाता है जो मुझे उच्छे दुवादी बताते हैं यदि यह कतन यथारत है और ऐसे लोगों द्वारा शेपक या कहें मनगडंत नहीं है जो बहुत धंपर चलाकी से ब्राहमनी सिधान्त मड़ देना चाहते थे तो यह कतन एक गंबिर दुविधा पैदा करता है यह कैसे हो सकता है कि भगवान बुद आत्मा के अस्तित्यों में विश्वास ना करे और तब भी कहें कि मैं उच्छे दुवादी नहीं हूँ इससे परश्ट पैदा होता है कि क्या भगवान बुद पुनर जिनम को मानते थे पुनर जिनम किस चीज का क्या भगवान बुद पुनर जिनम में विश्वास करते थे उत्तर हां में है अच्छा यह होगा कि इस परश्ट को दो हिस्सों में बाट लिया जाए किस चीज का जन और किस व्यक्ति का जन यह अच्छा रहेगा कि इन दोनों प्रश्णों को एक-एक करके लिया जाए पहले हम इस प्रश्ण को ले ले कि पुनरजनम किस चीज का इस प्रश्ण की प्राया अवेलना ही की जाती है यह दोनों प्रश्णों को एक बना देने का ही परिनाम है कि पुनरजनम के बारे में इतना भ्रम पैदा हो गया है भगवान भुद्ध के अनुसार अस्तित्व के चार भातिक पदार्थ है महाभूत है जिनसे श्रीर बनता है इन्हें हम सकंध भी कहते हैं पृत्वी जल अगनी वायो महाभूत है पंच महाभूत प्रश्ण है जब श्रीर का मरन होता है तो इन चारों महाभूतों का क्या होता है क्या वे भी श्रीर के साथ मर जाते है कुछ लोग का कहना है कि वे भी मर जाते है भगवान भुद्ध ने कहा कि नहीं वे अकाश में सामोहिक रूप से विद्धमान या कहें तैरते हुए विद्धमान सामान भौतिक पदार्थों में मिल जाते हैं इस विद्धमान राशी में से जब इन चारो महाभूतों का पुनर मिलन होता है जो पुनर जन्म होता है देखे इसको ऐसे भी समझे कि हम जिन उर्जाओं से मिलकर बने हैं इसमें चार महाबूत कहे गए हाला कि भूत धम के और करन्तों से पता लगे हैं कि भै मस्तिक्ष को भी एक भूत की तरह एक मानते थे बहुत तो को उर्जा कही न कहीं शीर होने की बाद और कि डूर्जा से दूसरी और कि मैं इसे कहीं बाद लोगों को संजहता हैं से को जैसी हम कहते हैं काइनिटि केदि के अनरजी की केंई इंटव में हीट एनरजी जो काइनेटिक एनरजी होती है वो हीट एनरजी में बदल जाती है लेकिन इसको आत्मा के सिध्धान से ना तोला जाए यहां में बात कहना चाहूंगा कि आत्मा का सिध्धान देने वाले कहते हैं कि आत्मा अजर अमर है आत्मा को ना कोई मार सकता है ना जला सकता है ना काट सकता है ना उसे डबो सकता है अगर ऐसा है तो नर्क की जब कलपना करते हैं स्वर्प की कलतना करते हैं तो नर्क में आत्मा को कैसे दुख मिल सकता है अर्था आत्मा तो नहीं गई अगर उनका नर्क मांग दिया जाए तो कहीं न कहीं अलग फॉर्म में या सेम फॉर्म में आप जाएंगे उसी रूप में जाएंगे या किसी अलग रूप में इस पर इंग्लिश में मैंने बुक बनाई है वो आप सुनिएगा जिरूर 31 Plains of Existence मतलब वीडियो बनाया है एक बहुत भिक्कु द्वारा कही रिवेब बुक है जिसमें उन्हें 31 अलग अलग प्लेइन्स के बारे में अलग अयामों के बारे में लिए यह आपशक नहीं है कि वे उसी शरीर के हो जिसका मरन हो चुका है वे नाना मृत शरीरों के भौतिक अंच हो सकते हैं यही बात थ्यान देने योग्या है कि शरीर का मरन हो जाता है लेकिन भौतिक बदार्थ बने रहते हैं भगवान बुद इसी प्रकार के पुनर जर्म को मानते थे सारी पुद ने मा कोठित के साथ जो वारता की उससे इस विश्य पर बहुत प्रकाश पड़ता है ऐसा कहा जाता है कि एक समय जब भगवान बुद सावत्ती में पुद नात्पिंडिक के जेतुरा राम में विहार कर रहे थे तो मा को तिक ध्यान कर चुकने के पस्चाथ सारी पुत के पास गए और उनसे कुछ ऐसे प्रश्णों को सपष्ट कर देने की प्रारतना की जो उन्हें परिशान कर रहे थे उन प्रश्णू में से एक यह था प्रथम ध्यान की प्राप्ति होने पर कितने संयोजन का प्रहाण या कहें ध्यान होता है और कितनों को यह बनाए रखता है सारी पुत ने उत्तर दिया प्रते के पांच पांच कामचंद व्यापाद थीन मिध या कहें आलसे उद्धच प्रॉंक्या मैं असका अरत नहीं लिखा है मुझे ही नहीं पता पर आप दीग नहीं कहा है पढ़ेंगे ता आपका समय में आ जाएगा तथा मुझे कितसा का प्र अधिती सुख्त था एकागरता शेश रहते हैं मा को ठीट ने बुचा रूप शब्द गंध रस और स्पर्ष देखिए इनको समझने के लिए आपको तिपिटक का अध्यन करना पड़ेगा नगर आप चाहें तिपिटक मुझसे मगवा सकते हैं चार से पांच हजार रुप इंग्लिश में बढ़ सकते हैं पर अवाइड करेंगर आप हिंदी पाली संस्क्रिट जानते तो हिंदी और पाली जानते तो बहुत ही अच्छी वात है पाली और मैं कोंग अब चाइनीज कोरियन तिपती बर्मीज जैपनिस इन सब भाशाओं का कंबोडियन जितनी भी जाला से जादा अंगों सीखें मा को ठित ने पूचा रूप शब्द गंध रस और सपर्ष इन पांचो वेद्राओं को ले प्रतेक का विश्य प्रतक है शेत्र प्रतक है प्रतेक की क्रिया एक दूसरे इंद्रियें से प्रतक प्रतक है और सपर्ष रूप से पर्ष प्रतक इसका अनतथा आधार क्या है कौन है जो पाँचों इंद्रियों के विष्यों और शेतरों का उप्भोग करता है सारी पुत ने उप्तर दिया मन माखोठित ये पांचों इंद्रियां किस पर निर्भर करती है सारी पुत चेतना जीवित इंद्रिये पर माखोठित चेतना किस पर निर्भर करती है सारी पुत उष्णता पर माखोठित उष्णता उष्णता आरता हीट किस पर उश्चनता किस पर निर्भल करती है कर चेतना पर बहुत इंपोर्टेंट है यहां पर आ को मैं कहा रहा हूं अगर आप-अगर तिपिटक का अध्यान करेंगे तिपिटक के अध्यान में आपको विग्यान के दर्षन होगा एतना सूख्ष में विज्ञान का दर्षन होगा मैं कहते हो अग्राव विज्ञानिक है डॉक्टर है साइंटिस्ट है तो आप डिपी डंकरें दिपीटक के अध्यन पर आप नहीं धी धियूरिक हर्या आप बहुत मानव ज्यूर्ड के काफी गहराईयों में आप जा सकते हैं इसको मैं एक बार शुरूर से पढ़ता हूँ ध्यान देशनिये महाकोठिक ने पूछा रूप, शव्द, गंद, रस और स्पर्ष इन पांचो वेदनाओं को ले पर्ष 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 परष पर्ष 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 प इंद्रियों कों कर रहा है हुप हुब उत्तर दिया मन कि मन इंद्रियां को उपभोग कर रहा है यह पांचों इंद्रियां किस पर निर्भर करती हैं किस पर करती हैं चेतना पर यहां पर ब्लैक्रिप निखाए जीविट इंद्रियां लेकिन हम कहेंगे चेतना पर चेतना को हमने करा है यह पांचों चेतना पर करती निर्वर करती है उ सुषनता को हम एक ईपनारिए जब मरता कर चैना चीजिन अब कि इस पर निर्वर करती है चेतना पर चेतना ऊशनता पर निर्वर करती है इसका संखेप में अर्थ समझाईए सारी पुत ने उत्तर दिया एक धारण द्वारा समझाता हूं जैसे प्रदीब के प्रकाश से प्रदीब की लौ परकट होती है और प्रदीप की लॉज से प्रदीप का प्रकाश प्रकड होता है। उसी प्रकार चेतना उशना उशनता पर निर्भा करती है। मा को ठित ने पूचा ऐसी कितनी चीज़े हैं जिन से मुक्त होने पर शरीर मरा हुआ समझ कर सुखे काट की तरफ फैंक दिया था है। सारी पुत्त ने उत्तर दिया जीवित इंद्रिय, उशनता और विज्ञान, चेतना उशनता और विज्ञान। इस विज्ञान का अर्थ अर्ला गया, मैं भूल गया, पिछले उसमें मैंने बिताया आपको। मा कोठित ने पूछा, मृत्त देय में और उस ध्यानी बिक्खो में जिसने संग्या और वेदना का निरोध कर रखा है, क्या अंतर है। सारी पुठ ने समझाया, म्रतदे में ना केवल शरी रवानी और मन की क्लिया शांत हो जाती है, बलकि चेतना भी उस्णता भी नहीं रहती, तBB इंद्रियों का भी मूद्लोचेद हो जाता है, जबकि ध्यानी बिक्खो की चेतना बनी रहती है, उस्णता बनी रहती है, यत् पिंद्रियों की वितर्ख, विचार, संग्या, क्रियाएं शांत हो जाती है, बंदनी का आगा शांत हो जाती है, संभवत्ता या मृत्यू या उच्छेद की सरवादिक शेष्ट, तो था सरवादिक संपूर्ण व्याक्या है, इस समवाद में केवल एक कड़ी की कमी है, मा को जिद को सारी पुट्र से यहापक्रशन करना चाहिए था कि वूष्णदा से क्या भिप्राए है, सारी पुट्र तं ने क्या उत्तर दिया होता है, इसकी कल्पना कर पाना आसान नहीं है, लेकि इसमें कोई संदेय नहीं कि वूष्णदा का भिप्राए उर्जा अत्वार स rapport इस तरह से धिर को थोड़ा पता कर दिया जाए तो इस मसंका की शरी के समाप्त होने पर चल्प हूं तरे मैं कि शरीर में से जो शक्ति निकल कर गई है वै उस सारे शक्ति समू के साथ मिलकर एक हो गई जो विश्व में संचार कर रहा है इसलिए मृत्यू के दो पक्षें प्रतम पक्ष में इसका अर्थ है नई शक्ति की उत्पत्ति का रोख जाना दूसरे पक्ष में इसका अर्थ है विश्व म संचार कर रहे शक्तिक पुंज में नहीं अतिरिक्त व्रद्धी का हो जाना संभवता मृत्यों के इन दोनों पहलों से ही के ही कारण भगवान पुद्ध ने कहा कि वह पूंडता उच्छेदवादी नहीं थे जहां तक आत्मा की बात है वह उच्छेदवादी थे किन्तु जह आप हिंदी और इंग्लिश की पुस्त के पढ़िए और तिप्टक को जरूर पढ़िए इस प्रकार की व्याक्या से यह समझना सरल है कि भगवान बुद्ध ने ऐसा क्यों कहा कि वह उच्छेदवादी नहीं है वह नाम रूप की पुंदरुत्पत्ति में विश्वास रख वरतमान विज्ञान के सरवथा अनुरूप है केवल इसी अर्थ में कहा जा सकता है कि भगवान बुद्ध पुंदर जनम में विश्वास हकते थे शक्ति कभी शुन्य में परिमत नहीं होती विज्ञान इसकी पुष्टी करता है इस अर्थ में कि मिर्तिव के बाद कुछ न नहीं है शक्ति मात्रा में परिवर्तनिया नहीं है केवल यही ऐसा तरीका है जिससे पुनर जनम संबंदी दुविदा का हो सकता है पुनर जनम किस विक्ति का सबसे कठीन प्रश्ण है पुनर जनम किस विक्ति का क्या वही मरा हुआ आदमी एक नया जन गरन करता है क्या बहुत कम संभावना है getting मृत आदमी की धेय के सभी भहतिक अंशना न्य सब्सक्र there से मिलकर एक नए शरील का निर्मानत कर सके तभी उस आदमी के पंढर्जनम की संभावना हो सकती है यदि भिन-भिन मृत श्रीरों के अंशों के मेल से एक नया श्रीर बनता है तो यह पुनरजनम है लेकिन यह उसी आत्मी का पुनरजनम नहीं हुआ विखोनी खेमा दुवरा राजा पसेंदी को यह विश्वे समझाया गया है एक बार अथागत सावत्थी के पास अनात्मिंडग के जित्वनरा में विहार कर रहे थे अब उस समय कोसल जन्पद में चारिका कर चुपने के पश्चाद भिखोनी खेमा सावत्थी और साकेत के बीच तोण वत्थू नामक स्थल पर ठहर गई उस समय कोसल जन्पद पसंदी साकेत से सावत्थी की और जा रहे थे साकेत और सावत्थी के बीच रास्ते में वे एक रात के लिए तोण वत्थू में रुके कोसलाज पसेंदी ने एक आदमी को बुला कर कहा अरे भले आदमी किसी शिर्मन अत्वा ब्राहमन का पता लगा जिससे हम आज के दिन वारता कर सके उस आदमी ने उत्तर दिया महराज बहुत अच्छा वह सारी तुर्णवत्थू में घुमा किन्तू से एक भी शिर्मन अत्वा ब्राहमन ऐसे नहीं मिला जिससे महराजा वारता कर सके तब उस आदमी ने विक्षूनी खेमा को देखा जो तुर्णवत्थू में ठहरी हुई थी उसे देखकर वह कोसलाज पसेंदी के पास वापस गया और बोला महराज तुर्णवत्थू में कोई ऐसा शर्मन अम्राहमन नहीं है जिससे आप वारता कर सके कि तुर्णवत्थू महराज खेमा नाम की विक्षूनी तथागत की एक शिश्या यहाँ है उसकी ख्याती सुनी है कि वह अरहत है योग्य है सूसंस्क्रित है और बुद्धीमान है ग्यानवान है बात्षित में निपून है और हाजिर जवाब है महराज आज के दिन आप उसकी ही संगती करे तब कोसलाज पसेंदी विक्षूनी खेमा के पास गया पास जाकर अभिवादन किया और एक और बैठ गया इस परकर बैठे हुए उसमें विक्षूनी खेमा से तर्शन किया इस विश्य में आपका क्या कहना है किया तथागत मरनांतर रहते हैं महराज यह बाद तथागत दवारा व्यख्या रहित् – रखी गई है तो यह कैसी बात है कि जब मैं पूछता हूं कि которое मरनांतर नंतर रहते हैं तो आपका उत्तवरता है कि यह बाद तथागत ने व्याक्या रहित् – रखी गई है जिसे के अव्याख्याईत रखी गई है और जब मैं दूसरे प्रशन पूछता हूँ तब भी आपका वही उत्तर होता है कि यह बाद भी तथागत ने अव्याख्याईत रखी है कि यह बताए कि क्या होता है क्या हेतू है क्या कारण है जो थागत ने यहां बात आवयाख्याईत रखिए महाराज अब मैं आपसे संबद में एक प्रशन पूछती हूँ जैसा आप ठीक समझें वैसा उत्तर दे अब आप क्या कहते हैं क्या आपके पास कोई गणना करने का यंत्र है कोई हिसाब लगा कर बता सकने वाला है जो गंगा में बालो की गणना करके बता सके कि इसमें कितने सो, कितने हजार ये कितने लाग बालो के गण है वास्तर में नहीं तो क्या आपके पास कोई ऐसा गणनक है जो ऐसा हिसाब लगा कर बता सकने वाला हो जो विशाल समुद्र के जल को माप कर यह बता सके कि समुद्र में इतने कितने गैलन जल है कितने सो गैलन जल है इतने हजार गैलन जल है इतने लाख गैलन जल है वास्तों में नहीं ऐसा कैसे है समुद्र विशाल बहुत गयर है इसके तिल की सीमा नहीं है इसकी कोई था नहीं है इसी परकार महराज यदि कोई तथागत के रूप से तथागत को मापना चाहे परिभाशित करना चाहे तो तथागत का वह रूप परित्यक्त है वह जडमूल से कट चुका है वह कटे ताल विर्ख्ष की तरह हो गया है वे अभाव पर प्राप्त हो गया है और सभावता ऐसा हो गया कि भविश्य में अब उसकी पुनुरत पुत्ति नहीं होगी महराज तथागत के रूप से तथागत की तहे तक नहीं पहुचा जा सकता तथागत गहन गंभीर है तथागत असीब है और समुद्र की तरह ही उनकी तहे तक नहीं पहुचा जा सकता इसलिए यह भी नहीं कहा जा सकता कि तथागत मरनांतर रहते हैं यह भी नहीं कहा जा सकता कि तथागत मरनांतर नहीं रहते हैं इसी पकार महाराज यदि कोई तथागत को वेदना से मापना चाहे तो तथागत की वेदना परितिक्त है वेद जडमूल से कट चुकी है वेद कटे ताड़ के वरिक्ष की तरह हो गई है महाराज तथागत की वेदना गहन है असीम है गणना से परे है समुद्र की ही तरह तथागत की तह तक नहीं पहुंचा जा सकता इसलिए यह भी नहीं का जा सकता कि तथागत मनांतर रहते हैं नहीं रहते हैं इसी प्रकार महाराज यदि कोई तथागत की संग्या से तथागत